गुर्जर आरक्षन आंदोलन समीती ने राजस्थान सरकार से लंबी चर्चा के बाद तेईसमाई को प्रस्तावित अपना आंदोलन वापस ले लिया है दोनों पक्षों के बीच शनिवार को वारता के बाद सोलह बातों पर समझोते हुए इसके तुरंत बाद समीती के नेता रिटायर करनल किरोडी सिंग बैंसला ने विरोध प्रदशन को वापस लेने की घोशना की राज्य के मंत्री राजेंद्र राटवर ने कहा कि गुर्जर नेताओं के साथ बादचीत डस घंटे तक चली यह दो हिस्सों में हुई उन्होंने कहा गुर्जरों की लंबित मांगों को एक तैस समय सीमा के भीतर हल कर लिया जाएगा और इसका समय से नवरंड सुनिस्चित किया जाएगा अतिरिक्त मुख्य सचिव सामाजिक नयाएवं सशक्तिकरन जेसी मुहंती को नयमित अंतराल पर प्रक्रिया की निगरानी के लिए नियुक्त किया गया है समिती के नेता हिमत सिंग ने कहा कि सरकार ने समध दाय की मांग के अनुसारों वी सी कोटा के उप्तर भाजन के विदान सभा चुनाव में सरकार का विरोड करेंगे या यमूर्ति रोहिनी आयोग राजस्थान वचार अन्य राजयों मदिप्रदेश, चतीस गड़, उतराखंडव उत्तर प्रदेश को इस मुद्दे पर 4 जून को चर्चा के लिए आमंतरित करेगा और अपनी रिपोर् देने को अपनी सहमती दी थी, इसमें आंदोलन के दोरान गुर्दरों के खिलाफ, दाखिल सभी आपराधिक मामलों को वापस लेने का फैसला किया गया था, इस बैठक में राज्यमंतरी अरुन चतुर्वेदी वहेम सिंध भडाना, अतिरिक्त मुख्य सचिवदीपल उप प्रेती वद दूसरे वरिष्ट अधिकारियों ने हिस्सा लिया